Uh, this session is being recorded and uh, this is Sir Sibur Rahman, your English language and IELTS instructor. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि इस तरह के इंफॉर्मेटिव सेशंस आपको हमेशा मिलते रहें। मैंने आज जो एक पहला सेशन ओरिएंटेशन सेशन रखा था स्पोकन इंग्लिश के हवाले से, वो भी मैं आपको ऑलरेडी फॉरवर्ड कर चुका हूँ। इस सेशन के बाद मैं आपको फिर फॉरवर्ड कर दूंगा। तो आप अगर चैनल को लाइक कर लेते हैं तो ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाती है नोटिफिकेशन। और याद रखें, वो स्टूडेंट्स जो इस कोर्स को अफोर्ड नहीं कर सकते वो भी व्हाट्स ज़ूम अपने यूट्यूब के ऊपर रहते हुए मेरे लेक्चर्स को सुन सकते हैं। लेकिन मैं हमेशा की तरह आज भी आपसे कहूँगा, यूट्यूब के चैनल्स आपकी नॉलेज में इजाफा करते हैं, but they don't help you to speak English fluently, right? Uh, सबसे पहले बात कर लेते हैं सर, आपका जो कोर्स कंटेंट है वो क्या है। ये बेटा बेसिक लेवल से स्टार्ट होता है और एडवांस लेवल तक जाता है। कुछ स्टूडेंट्स की गलत फहमी होती है कि हमें बेसिक्स आती है, लेकिन हम जो चीज़ भी पढ़ाते हैं वो बेसिक टू एडवांस पढ़ाते हैं। बेसिक लेवल जो होता है आपका level one, it helps you to build up your confidence, it gives you fluency. मेरे पास जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनके पास से रिव्यूज आना शुरू हो जाते हैं। एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद, तीन हफ्ते बाद, चार हफ्ते बाद हर बच्चा ये कहता है, sir at least I have started speaking English, but now the problem is my mistakes. और मिस्टेक्स का जो सॉल्यूशन है वो लेवल टू और लेवल थ्री में मिलता है, because you have poor knowledge of tenses, structures, modal verbs, modal phrases and conditionals. तो अगर आप अपनी गलतियों को रिमूव uh, करना चाहते हैं तो level two and level three will help you in that session. And जो हमारी कोर्स फी है वो बहुत ही अफोर्डेबल है, six thousand for three months plus one thousand admission fees. Fifty percent off चल रहा है, यानी थर्टीन थाउजेंड की जगह पर आप सिर्फ सेवन थाउजेंड पे करते हैं। पूरे दिन में आपके पास सात घंटे की एक्सेस होती है। Seven hours a day you can join us. और मैं आपको एक और अपडेट दे दूं, आपसे दोपहर के सेशन लेने के बाद ही मेरा एक और एग्रीमेंट साइन हुआ है। आपका जो प्रोनाउंसिएशन सेशन है वो भी हमारा वापस आ रहा है। She is US qualified teacher and she was on leave and she will join us on first of February. तो आपके पास सुबह में बारह से एक, आप चाहे तो अपने पास लिखना लिख सकते हैं, सुबह में बारह से एक आपके पास यूएस क्वालिफाइड टीचर होगी जो आपको एक्सेंट और प्रोनाउंसिएशन पे काम करवाएगी।
और रात में एक और सेशन होगा 10 से 11, यानी कि हमारे सेशंस आपको मिलेंगे सुबह 10 बजे से लेकर रात 11 बजे तक इंशाल्लाह। और इसके अंदर 9 आवर्स का आपको लाइव सेशन मिलेगा विद 10 डिफरेंट टीचर्स। तो ये एक और एडिशनल एडिशन है जो मैंने दोपहर के सेशन में नहीं बताया था, but I have just talked to her and she, uh, is now available from first of February, right? तो ये आप, अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स के और भी जहन में सवाल होते हैं, सर अगर हम मॉर्निंग का सेशन ना ले सकें तो दोपहर का ले लें। बिल्कुल आप ऐसा कर सकते हैं, आप अपनी टाइमिंग्स को जब दिल चाहे आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो चीज़ सुबह में स्पोकन क्लास में करवाई जाती है वही दोपहर में, वही रात में। Grammar class is repeated 3 times a day. जो चीज़ आप ग्रामर क्लास में सुबह में करेंगे वही दोपहर में और वही रात में। 3 times a day you have grammar class, 3 times a day you have a spoken class with, uh, 3 different teachers. Grammar spoken classes are conducted by Sir Haseeb, Miss Bushra and Miss Komal. You have got 3 different teachers for discussion sessions. सुबह में आप 11 से 12 डिस्कशन क्लास ले सकते हैं, दोपहर में ले सकते हैं और रात में ले सकते हैं 9 से 10 में। Three, three different teachers, uh, help you to get fluency on this platform. ठीक है बेटा, ये आपको कोर्स कंटेंट आपको क्लियर हो गया है, टाइमिंग्स क्लियर हो गई है, फी के बारे में मैंने आपको बता दिया। 3 दिन की वर्कशॉप का लाजमी हिस्सा बना करें, because from here you understand everything. अगर वाकई आप किसी चीज में सीरियस होते हैं तो आप उस चीज पर थोड़ा सा वक्त गुजारते हैं। ऐसा नहीं होता like, uh, Rome was not built in a day, कोई मुश्किल काम एक दिन में नहीं होता। For, for getting something you have to invest something. आपको कुछ हासिल करने के लिए कुछ इन्वेस्ट करना होता है, उसमें वो आपका टाइम भी हो सकता है, वो आपका पैसा भी हो सकता है। And for language learning you have to invest a lot of time. Language learning is a game of patience. It's not like that that you start speaking a language within a week. अगर आप गोरे की डेफिनेशन पढ़ें, गोरे क्या कहता है लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से, it takes 2 years to learn a language. आप दो इदारों के नाम मैं आपको बता दूं, आप चले जाएं ब्रिटिश काउंसिल, आप चले जाएं, अ, बर्लेट्स, वो आपको 2 साल का पूरा एक कोर्स कंटेंट ऑफर करेंगे और आपसे 2 महीने के 27,000, 32,000, 40,000 ऐसे चार्ज करेंगे तकरीबन। बर्लेट्स का मुझे याद है 60,000 फॉर 2 मंथ्स जो उनका एक लेवल है, और उनके तकरीबन 8-10 लेवल है। करते करते आपकी जेब से 4-5 लाख रुपए निकल जाएंगे। ठीक है ना, चलें तो ये these are the activities which we offer in spoken classes. You have a presentation sessions and you have role play activities, you have debate sessions, you have fluency test, and you also have who is next, right? आज का लेक्चर 1 हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं। मैंने आपको ZOOM की ट्रेनिंग के हवाले से दे चुका हूँ। कोई भी आपका सवाल हुआ करे आप हैंड रेस किया करें।
कोशिश किया करें क्लास में कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव क्वेश्चन ना किया करें। Always ask question related to your topic, so teachers will definitely answer you. Teachers जितने मेरे पास पढ़ा रहे होंगे वो कभी भी आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव हेल्प नहीं करेंगे। आप उनसे टॉपिक से रिलेटेड सवाल करें, they will definitely respond you. ठीक है बेटा, चले शुरू करते हैं आज का सेशन। आपके माइक के कंट्रोल्स आपके पास अभी आ जाएंगे। आ, आपके पास चैट्स पे आपको लिखना आना चाहिए, हैंड रेज करना आपको आना चाहिए, then you will have no problem. और ये हमारा पेमेंट मेथड होता है, आप इन तीन दिन के अंदर अपनी फीस सबमिट करवा सकते हैं और थर्सडे से आप रेगुलर क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। ये नोट्स मैंने आपसे शेयर कर दिए हैं। आज का पहला लेक्चर, पहली एपिसोड, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। लोग मुझसे पूछते हैं आप बिल्कुल बेसिक से पढ़ाते हैं, तो ये बेसिक है, इससे पीछे और क्या है? आइए इससे पीछे चलते हैं। लोग कहते हैं हमें जीरो लेवल से पढ़ना है, तो इस बताइए जिंदगी में अंग्रेजी का आगाज होता कहाँ से है? तो आप कहेंगे सर लेटर्स से। जब हम लेटर्स को कंबाइन करते हैं, आपके माइक के कंट्रोल्स आपके पास आ गए हैं। वो स्टूडेंट्स जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहते हैं क्लास के अंदर, वो हैंड रेस कर लीजिए ताकि मैं उनको अपने साथ सेशन में इन्वॉल्व रखूं। ये मेरा एक तरीक़ेकार होता है जो मैं अपनी रेगुलर क्लासेस लेता हूँ। अच्छा, माइक के कंट्रोल्स अपने संभाल के रखिएगा, आपके घर की आवाज़ें मेरे घर में ना आए, ठीक है? मेरे घर की आवाज़ें भी आपके घर में नहीं आती, अच्छा नहीं होता ना किसी के घर की आवाज़ किसी के घर में जाए। और अपना प्रॉपर नेम मेंशन करें, जैसे अली हुसैन है, अली हुसैन के पीछे मेरे ख्याल से नादिया है, अपना प्रॉपर नेम मेंशन किया, आपने अलेवन लिखा हुआ है। पार्टिसिपेंट्स पे जाइए, टॉप पे देखिए पार्टिसिपेंट्स नाम आ रहे होंगे, उस पर टैप कीजिए, रीनेम का ऑप्शन आ जाता है, आप अपना नाम चेंज कर दीजिए, तो मैं आपके नाम से मुखातिब करूंगा आपको। चलिए अब लेटर्स को कंबाइन करते हैं फरी, तो बताइए क्या बनता है?
फ्रेज।
लेटर्स को कंबाइन कर दिया तो क्या बनकर सामने आएगा? शुक्रिया अशरफ, बताइए लेटर्स को कंबाइन करूं तो क्या बनेगा? आपका माइक पे टैप करें, खुल जाए।
लेटर्स को कंबाइन करेंगे तो वर्ड बनेगा।
नो सेंटेंस बनेगा।
सेंटेंस। माइक बोलते जवाब देते ही अपना माइक बंद कर दिया करें। हिना आप क्या कहती हैं, लेटर्स से क्या बनता है पहले?
सर लेटर से वर्ड बनता है।
एक्सेलेंट आंसर, लेटर से वर्ड बनता है। अब वर्ड बनता है।
वर्ड बनता है।
अब जब वर्ड्स को जोड़ेंगे तो बताइए क्या बन जाएगा?
Sentence.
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 किसी ने कहा, किसी ने कहा सेंटेंस बन जाएगा।
Sentence.
अब ये वो नॉलेज है जो बीच में हमारी मिसिंग है। हमारा जब हम वर्ड्स को जोड़ते हैं तो फ्रेज बन सकता है, और जब वर्ड्स को जोड़ते हैं तो दूसरा ऑप्शन हमारे पास जो है वो फिर हम उसको कहेंगे हमारे पास क्लॉज आ सकता है, ठीक है ना। और क्लॉज के बाद फिर हमारे पास जो एक और ऑप्शन है वो है सेंटेंस। अब आएगा सेंटेंस। लेकिन आपकी अभी नॉलेज के अंदर मैं बता रहा हूँ, इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें छुपी हुई है जो अभी आपके सामने एक्सप्लोर नहीं की है। मैं इन तीन दिन के सेशन में करूंगा कि हमारे इस चार चीजों के दरमियान में हमारी नॉलेज में क्या नहीं है और हमें उन चीजों को स्टडी करना है। जब हम वर्ड्स को जोड़ते हैं तो बनता है फ्रेज। मैंने मान लिया phrase. A phrase is a group of words which gives us some meaning. आइए कुछ वर्ड्स को जोड़ते हैं। जैसे यहां पर मैंने लिखा हुआ है द बिग रेड एप्पल, मैंने एक और कुछ वर्ड्स को और जोड़ा, अ पेयर ऑफ शूज, ये भी एक फ्रेज बनकर सामने आ गया। मैंने लिखा an important, an important meeting, ये भी आपके सामने एक फ्रेज आ गया। अच्छा, अगर नीचे देखें तो नीचे आपको नजर आएगा in the class, on the roof, at the bus stop. अगर आप गौर से देखें हर फ्रेज से पहले कुछ नन्हे नन्हे से अल्फाज आ रहे हैं, नजर आ रहे हैं? ये देखें, ऑन, एट, एन, आ और द। अब ये वर्ड्स आपके फ्रेज को दो कैटेगराइज कर, कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। अब आप ये कह सकते हैं कि जो ऊपर सर ने लिखे हैं वो नाउन फ्रेज है। नाउन फ्रेज से पहले आपको हमेशा क्या नजर आएगा? आपको उससे पहले हमेशा आर्टिकल नजर आएगा। ये देखिए आर्टिकल्स नजर आ रहे हैं। इसी तरह से जब आप इधर देखते हैं, ये देखिए यहाँ प्रेपोजिशंस आ रहे हैं। आर्टिकल्स तो तीन ही होते हैं, ए एंड द, ये तो सबको पता है ना, या ये भी किसी को, ये कोई कहते हैं, है अच्छा ये क्या होते हैं, ए एंड द बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, क्लास वन से टू से हमने आर्टिकल्स के ऊपर काम किया था, याद करें। और उसके बाद prepositions, in on at. Preposition की तादाद चालीस से लेकर अस्सी तक हो सकती है। जो हमारी डेली रूटीन के अंदर प्रेपोजिशंस आते हैं उसमें इन ऑन एट आप बहुत कॉमनली इन यूज है। सब बच्चे कहेंगे हाँ सर हमें पता है ये these are prepositions, तो they are called prepositional phrase. मेरी ये दो बातें आपको बुनियादी तौर पर याद रहेंगी कि जब हम कुछ अल्फाजों को जोड़ते हैं तो वो फ्रेज बनकर हमारे सामने आ सकता है। और फ्रेज दो तरह के होते हैं, नाउन फ्रेज और प्रेपोजिशनल फ्रेज। Got it? चले आगे।
अब आ जाइए, आगे चलते हैं। क्लॉज। अब दोबारा कुछ वर्ड्स जुड़ने जा रहे हैं, हम कुछ वर्ड्स को जोड़ रहे हैं। जब हम वर्ड्स को जोड़ते हैं तो मुमकिन है कि हम क्लॉज बना लें। अब क्लॉज क्या चीज होती है? सर आपने क्लॉज को सेंटेंस क्यों नहीं कहा? जबकि अगर आप क्लॉज की डेफिनेशन को रीड करें, a clause is a group of words that contains a subject and a verb. इसमें आपके पास सब्जेक्ट भी और वर्ब भी है, तो सर ये तो सेंटेंस बन गया। लेकिन क्लॉज के अंदर भी गोरे ने आपको दो बातें कह दी है, एक कह दी है Independent Clause और एक Dependent Clause. आपकी बात को मैं यहां पर रख लेता हूं, मैं Independent Clause को नाम दे सकता हूं सेंटेंस का। कुछ बच्चों के जहन में ये बात आ रही होगी कि sir why are you not saying clause a sentence. मैं यहां पर इसको कह देता हूं लाइक इट्स अ सेंटेंस, लेकिन याद रखें, याद रखें, याद रखें, आप Dependent Clause को सेंटेंस का दर्जा नहीं दे सकते। कोई मुझे बता सकता है सेंटेंस की डेफिनेशन क्या होती है?
Yes sir.
यस, नाम बताइए अपना।
Amna.
यस आपना।
Sentence is a group of words which makes a complete sense. जो हमें एक कंप्लीट सेंस देता है उसे सेंटेंस कहते हैं हम।
एग्जैक्टली। अब अगर देखें, मैं आपके सामने एक Independent Clause की एग्जाम्पल रख देता हूं। If you work hard, if you work hard, आप ना मुझे बताइएगा क्या ये एक सेंटेंस की जगह पर हम इसको लिख सकते हैं कि it's a complete sentence if you,
yes sir, लिख सकते हैं।
कैसे लिख
नो सर, नहीं लिख सक नहीं लिख
नो
नहीं नहीं नहीं
सकते,
सर, नहीं लिख सकते।
लिख नहीं लिख सकते इसे।
नहीं लिख सकते क्योंकि कंप्लीट थॉट नहीं।
ये क्योंकि एक कंप्लीट मीनिंग्स नहीं दे रहा। If you work हार्ड,
exactly, ये इंडिपेंडेंट, ये डिपेंड हो जाएगा।
because sir इसमें इफ लिखा हुआ है।
ये कंडीशनल में हो जाएगा ना।
क्योंकि ये ये अधूरी सी बात कर रहा है। अगर मैं इसी तरह से कहूं when she comes, जब वो आएगी। अब देखिए, जब भी क्लॉज को सेंटेंस का दर्जा नहीं दिया जा रहा ना, हम क्लॉज और सेंटेंस में डिफरेंस को समझ रहे हैं। क्लॉज में सब्जेक्ट भी है, वर्ब भी है। Independent Clause देखते हैं, Dependent Clause देखते हैं, दोनों में सब्जेक्ट एंड वर्ब मौजूद है। लेकिन याद रखिए जो Independent Clause होता है उसको आप सेंटेंस का दर्जा दे दीजिए। ये देखिए, she likes to read books, this is an Independent Clause. ये अकेले आ सकता है, अकेला खड़ा हो सकता है, कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन जब आप Dependent Clause बनाते हैं तो उसका, उसकी जो शुरुआत होती है वो इफ से होती है, व्हेन से होती है, एज सून एज से होती है, एज लॉन्ग एज से होती है, अंटिल से होती है। Until you take workshop, Until you attend six sessions of workshop, you will not be able to decide whether to join SKH or not. Until you work hard, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे आपको कुछ हासिल नहीं होगा। Until you work hard, आगे बोले ना sir. If she comes late, आगे बोले ना सर। यानी कि डिपेंडेंट हमेशा मोहताज होता है, किस पर मोहताज होता है? एक Independent Clause पर। आ गई बात समझ? अब आपकी जिंदगी में आ रहा है सेंटेंस। हाँ, सेंटेंस सबको पता है। A sentence is a group of words which gives us complete meaning. A sentence normally ends on full stop, question mark और मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, इसमें कोई दो बातें नहीं है, इसमें कोई उलझन भी नहीं है। सेंटेंस या तो फुल स्टॉप पे जाएगा, एंड होगा, या क्वेश्चन मार्क पर, या मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन पर। इन तीन, ये तीन पॉसिबिलिटीज है। और आपको पता है कि जो क्लॉज होता है, जब आप Dependent Clause लिखते हैं तो उसके आखिर में कॉमा आता है, if you work hard comma. लेकिन अगर आप एक डिपेंडेंट Independent Clause लिखते हैं तो आप उसके आखिर में भी फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क और मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन आता है। जब भी मैंने Independent Clause को सेंटेंस का दर्जा दे दिया है। बचपन की बातें याद करें। अच्छा, अगर मैं आपसे एक सवाल करूं, एक एक्सरसाइज आपको सॉल्व करने के लिए दूं, तो क्या आप उस एक्सरसाइज को सॉल्व कर लेंगे? इस तरह की होगी। बताइए, बताइए, बताइए कि ये जो मैंने सामने लिखा है ये सेंटेंस है या फ्रेज है या क्लॉज है? जरा चेक कीजिएगा। मैं आपकी चैट्स के अंदर आंसर्स का इंतजार कर रहा हूं। वन डॉट करके लिखिएगा। They are going on a vacation. They are going on a vacation. One dot करके लिखिए, क्या है ये? सेंटेंस है तो एस लिख दीजिए, Dependent Clause है तो डी लिख दीजिए, प्रेपोजिशनल फ्रेज है तो पीपी लिख दीजिए, नाउन फ्रेज है तो एनपी लिख दीजिए। शॉर्टकट पे चलेगा। Urooj very good sir, it is a sentence. The curious little kitten, क्या है ये? टू डॉट करके लिखिएगा। जो कहता है ये Dependent Clause है, इसमें मुझे सब्जेक्ट और वर्ब बता दे क्या है। सिदरा वेरी गुड।
Very good Amna, very good. Samsung very good. अगर देखेंगे, अगर Dependent Clause है तो इसमें मुझे सब्जेक्ट और वर्ब तो ढूंढ के दिखाइए। जो लोग कह रहे हैं कि ये Dependent Clause है, माफ कर दे बेटा, जबरदस्त पाकिस्तानी सब कुछ बता भी दिया किसी ने, नाम नहीं बताऊंगा बेटा। It is a noun phrase. Kitten कौन सा सब्जेक्ट शुरू में आता है? Under the bridge, it's a noun phrase. Number two is a noun phrase. Under the bridge, under the bridge. अब अंडर सबको पता है क्या है, प्रेपोजिशन है, फौरन बता दीजिए, प्रेपोजिशनल फ्रेज, पीपी लिख दीजिए। When the sun sets, जब सूरज डूबेगा, when the sun sets, अब यह अधूरी बात है, क्या होगा, तारे जागेंगे। Sir it is a DC, आप लिख सकते हैं, डीसी लिख सकते हैं आप, Dependent Clause. The sky is clear and blue, the sky is clear and blue, the sky is clear and blue. That's very good. The sky is clear and blue. अगर सर आपसे कहे कि आज रात सोने से पहले इस एक्सरसाइज को सॉल्व कर लीजिएगा, तो आप लोग कर लेंगे और उसके बाद आंसर्स को क्रॉस चेक भी कर लेंगे। पीडीएफ आपको अभी अभी भेजी, उस पर ये मौजूद है, ठीक है। चले आगे। अच्छा चल, आज की क्लास इंटरेक्टिव भी होगी, आपसे आखिर में एक डिस्कशन सेशन भी होगा हमारा। वर्कशॉप का मकसद ये होता है कि आपको पढ़ाता भी रहूं और आपको ये चीज भी बताता रहूं कि किस तरह से हमारे सेशंस लाइव कंडक्ट किए जा रहे होते हैं, और मुझे पढ़ाना ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो मैं इसलिए चाहता हूँ कि मैं अपनी नॉलेज का कुछ डिलीवर आपको जरूर करूँ। और ये बेसिक लेक्चर्स हैं, ये हमारे कोर्स को ज्वाइन करने से पहले हम चाहते हैं कि ये नॉलेज आपके पास कम से कम आपकी रिफ्रेश हो जाए, ऑलरेडी है तो बहुत अच्छी बात है। आइल्ट्स के पार्टिसिपेंट्स के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहां से शुरू हो गई है, वेरिएशन ऑफ अ सेंटेंस। आपको पता है अगर आप आइल्ट्स के पेपर में अपेयर होने जा रहे हैं तो आपको आपकी वेरिएशन ऑफ अ सेंटेंस के मार्क्स मिलते हैं। आप लोग जो अंग्रेजी बोलते हैं, अगर आप समझते हैं कि आप बिगनर्स लेवल पर हैं, अब मैं उस सवाल का जवाब दे रहा हूं, आप बेसिक इंग्लिश पढ़ाते हैं या एडवांस लेवल पढ़ाते हैं, तो मैं कहता हूं कि हम बेसिक टू एडवांस पढ़ाते हैं। आपको पता है अगर आप सिंपल इंग्लिश सिंपल सेंटेंसेस बनाते हैं तो ये आप बेसिक लेवल पर खड़े हुए, बेसिक।
फिर आप compound और कॉम्प्लेक्स पर आ जाते हैं तो वो आपका इंटरमीडिएट लेवल होता है, और जब आप compound कॉम्प्लेक्स पर आते हैं तो वो आपका एडवांस्ड लेवल होता है। और आईएल्स के अंदर आपकी स्पीकिंग और राइटिंग के अंदर ये फॉर्मेशन चाहिए, compound कॉम्प्लेक्स। ये क्या होती है, आइए गौर से, तमाम बच्चों की भरपूर तवज्जो, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सिंपल सेंटेंस, अभी आपने ताजा ताजा स्टडी किया simple sentence, she ran to catch the bus, यानी कि मैं किसी Independent Clause को सिंपल सेंटेंस कह सकता हूं। मेरे पास देखें तीन नाम आ गए, सेंटेंस, Independent Clause, और अगर मैं वेरिएशन की बात करता हूं सिंपल सेंटेंस। अब इसमें अफर्मेटिव हो, नेगेटिव हो, क्वेश्चन हो, that's not a problem, but it is a simple sentence आपके सामने, बहुत आसान सी बात है। I enjoy reading books, बात खत्म। The cat is sleeping peacefully, बात खत्म। अगर आप मेरे दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़ दें, अगर आप मेरे दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़ दें तो आपकी जिंदगी में एक नई वेरिएशन आ जाएगी और वो होगा compound sentence. अब आज से पहले compound sentence नाम नहीं सुना था, लेकिन ऐसे जुमले बनाते जरूर थे। और इसको जोड़ने के लिए आपको चाहिए होता है कौन? कंजंक्शंस, जिसको आप लोग लिंकिंग वर्ड्स भी कहते हैं। इसकी नॉलेज सबसे ज्यादा पुअर है हमारे स्टूडेंट्स की, पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा पुअर नॉलेज होती है कंजंक्शंस की, आर्टिकल्स की और प्रेपोजिशंस की। A compound sentence consist of two independent clauses. दो जुमले देखे, I went to the store एक जुमला, I bought some grocery दूसरा जुमला, दोनों को जोड़ दीजिए compound बन गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या आएगी बताओ? प्रॉब्लम आएगी कैसे जोड़े। तो कैसे जोड़ने के लिए कल दोपहर की क्लास लाजमी लीजिएगा, उसमें सिखाऊंगा how to combine ideas, how to combine words. कल मैं आपको स्ट्रक्चरल वर्ड्स के बारे में एक अलग से सेशन दूंगा और उसके ऊपर बाकायदा आपसे लेक्चर्स भी शेयर करूंगा। और तीन ऐसे वर्ड्स होते हैं जो आपके स्ट्रक्चरल हैं, जिसमें एक आपके सामने है कंजंक्शन। लेकिन अगर आपने अभी आप इस बात को समझिए, what is compound sentence. Compound sentence होता है दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़ दीजिए, लेकिन जोड़ने के लिए कंजंक्शन प्रॉब्लम कर रहा है। आगे अब अगर आप एक Independent Clause, सबको पता है क्या है, और एक Dependent Clause को जोड़ दें तो बन जाता है complex sentence. जैसे after I finish my work, अब देखो अगर मैं सिर्फ इतनी बात करूं, after I finish my work, this is a dependent clause, this is a Dependent clause. अगर मैं आपसे ये बात कर रहा हूं तो ये अधूरी सी बात है, इसको पूरा करने के लिए एक Independent Clause लगाना पड़ेगा और ये बन जाता है Complex Sentence। अब देखो ये जुमले भी इस्तेमाल किए हैं पहले, लेकिन पता नहीं था कि ये हमारा Complex Sentence है। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? इस तरह के जुमले बोलते हैं ना, if you work hard you will get success, this is actually a Complex Sentence। अब आज ये बात पता चल गई है तो अब आपकी नॉलेज अपग्रेड हो गई है। When you, when you work hard you will get success. जब तुम मेहनत करोगे तुम्हें कामयाबी मिल जाएगी। Until you join SKH you will not improve your spoken English. आ गई बात समझ? अच्छा, अब आप देखिए, अब जितना आपने अभी तक पढ़ लिया है, अब आप अगर इस चीज को कंबाइन करें, अब आपके पास जो चौथी वेरिएशन है वो है Compound Complex। अब तब अभी ताजा ताजा पढ़ा है आप लोगों ने, ये देखिए, she went to the store and I stayed home. बताइए, बताइए, माइक में बताइए, ये she went to the store and I stayed home, ये कौन सा सेंटेंस है? मैंने अभी बताया है
Compound Compound.
Compound.
Compound Sentence है। कैसे पहचाना, कैसे पहचाना ये कंपाउंड है?
Compound sentence.
कंजक्शन के थ्रू अटैच है।
Conjunction की वजह से।
सर ये कंजंक्शन के थ्रू जोड़ा हुआ है और सर दो सिंपल सेंटेंसेस हैं। जब अब तो ये बन गया कंपाउंड। अच्छा, उसके आगे देखिए कि मैंने लिखा है because I was not feeling well. ये जो सेंटेंस है ये एक Dependent Clause है जो मैंने इसके साथ जोड़ दिया है। तो अब आप बताइए इसका एक नया नाम क्या पड़ गया, कौन सी वेरिएशन आपके सामने आ गई? Compound
Compound complex sentence.
Complex Sentence। कोई बहुत बड़ी साइंस नहीं है, बहुत ही आसान सी बात है, लेकिन हमारे स्टूडेंट को, हमें भी किसी ने स्टूडेंट लाइफ में ये बात नहीं समझाई थी। है कितनी आसान सी बात, मुश्किल है क्या कोई? बहुत ही बेसिक बात है। दो जुमलों को जोड़ना सिखाया, वो कंपाउंड है, कंडीशनल सेंटेंस वो कॉम्प्लेक्स है, और आज सर ने Compound Complex भी बता दिया। That's not a difficult part at all. क्या कहते हैं, इट्स, इट्स डिफिकल्ट और it's simple? It's quite easy. अच्छा, अब इसको इजी और, और आसा, और इजी बनाते हैं आपके लिए। अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए, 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 ये जो सेंटेंस आपके सामने लिखा हुआ है ये कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स है या Compound Complex है, तो आप बता देंगे? चलिए देखते हैं कौन कौन बताता है। ये लीजिए, She loves to sing. She loves to sing. बताइए, आप चैट में मुझे बता सकते हैं कि ये Compound है, कॉम्प्लेक्स है या कंपाउंड कॉम्प्लेक्स है या ये सिंपल सेंटेंस है। वन डॉट करके लिखे, sir it's a simple sentence, very good. I went to the store and I bought some groceries. I went to the store, I went to the store and अब आपको very good, excellent answer sir, it's a compound, it's a compound sentence sir. After I finish my work I will go for a walk. After I finish my work I will go for a walk. After I finish my work, I will go for a walk. That's very good. It's a complex sentence, not compound complex. Compound complex में तीन जुमले नजर आएंगे आपको, यहाँ पर सिर्फ दो ही हैं। He likes to play basketball. मिल जाएगी बेटा। Uh, he likes to play basketball, but he does not enjoy football. He likes to play basketball. It's a compound. Very good. Compound sentence. The sun is shining, so let's go for a picnic. Five dot करके लिखिएगा तो मुझे समझ आता है कि आप किसका जवाब लिख रहे हैं। फाइव डॉट करके लिखिए। The sun is shining brightly, so let's go for a picnic. सोच ले, सोच ले लारेब, सोच ले। दोनों सेंटेंसेस को आप अलग कर दें। Let's go for a picnic, चलो आप पिकनिक पे चलते हैं, ये भी एक जुमला है। The sun is shining brightly, ये भी एक जुमला है। दोनों को जोड़ दिया, सो लगा दिया, that's all. When the bell rang, the students rushed out of the class. When the bell rang, the students rushed out of the class. When the bell rang, अधूरी बात, अधूरी सी बात, और फिर उसके आगे एक Dependent Clause, तो ये बन गया आपका वेरी गुड Complex Sentence. बेटा बातें समझ आ रही है या नहीं आ रही, या आपको लग रहा है बहुत कोई मुश्किल बात कर रहा हूं मैं? आपका माइक ऑन हो गया है, आप मुझे बता सकते हैं क्या बात समझ आ रही है? अगर ये एक्सरसाइज आपको घर से दे दी जाए तो आप इस पे रात सोने से पहले प्रैक्टिस कर लेंगे और प्रैक्टिस करने के बाद अपने आंसर्स को वेरीफाई भी कर लेंगे।
Yes sir.
ठीक है ना? अच्छा, मेरी एक अच्छी बात ये है, मुझे आप लोगों को अच्छी लगे ना लगे, लेकिन मेरी ये अच्छी बात है, मैं जो भी चीज आपको पढ़ाता हूँ या मेरे साथ जितने भी लोग पढ़ाते हैं ग्रामर के अंदर, वो इस इन्हीं नोट्स को फॉलो करते हैं और इसी तरह से आपसे कहते हैं प्रैक्टिस करें, क्रॉस चेक करें। और आज के इस सेशन के बाद आपके ऊपर दो टेस्ट एप्लीकेबल हो गए हैं। यही एक्सरसाइज अगर टेस्ट की शक्ल में आ जाए और पाँच मिनट में आपको करनी हो तो क्या आप लोग कर लेंगे? उसमें बीस सवालात आपसे पूछे जाएंगे, बताइए ये Compound है, कॉम्प्लेक्स है या सिंपल सेंटेंस है, तो आप बता देंगे, बीस में से बीस ले लेंगे।
Hope so.
लेकिन
आपने इतने अच्छे से समझाया कि उम्मीद है कि कर लेंगे।
लेकिन प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा।
इंशाल्लाह we will do it.
अच्छा, फिर एक आपके पास एक्सरसाइज, एक टेस्ट आपके पास ये आएगा, आपसे पूछा जाएगा बताइए ये नाउन है, ये नाउन प्रेपोजिशनल फ्रेज है, ये सेंटेंस है या फ्रेज है, या फिर ये Dependent Clause है, तो आप बता देंगे। ये भी, ये आपका टेस्ट वन होगा। जो एक्सरसाइज देता हूँ उसका टेस्ट भी मैं, मैं क्रिएट करता हूँ, वो क्रिएट हुए हुए मेरे पास, क्योंकि पिछले तीन साल से मैं ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा पूरा एक सिस्टम डिजाइन हुआ हुआ है कि जो मैं चीज पढ़ाता हूँ उसकी एक्सरसाइज, उसका टेस्ट और उसकी प्रैक्टिस। लेकिन क्योंकि अभी आप इतने बेसिक लेवल पर हैं, ये स्पोकन क्लास के अंदर इसकी प्रैक्टिस नहीं है, ये आपको सिर्फ लैंग्वेज का मिजाज समझ आ रहा है। काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस आपकी रिपीट हो गई, आपको ये बात समझ आ गई, अच्छा स्टार्टिंग फ्रेज से होती है, फिर क्लॉज आता है, फिर सेंटेंस आता है, फिर
Excuse me sir, can I ask you something?
जी बेटा,
Sir मैंने कहीं सुना था कि clause is a smaller unit of sentence. Is it true?
बहुत बिल्कुल आपने सही सुना। A sentence in a sentence is called a clause. एक सेंटेंस का एक सेंटेंस के अंदर होना, ये वाली बात भी बिल्कुल सही है। A clause is a smaller unit of a sentence, ये भी सही है। लेकिन ये बात किसके लिए सही होगी? जब आप Dependent Clause की बात करेंगे, क्योंकि Independent Clause तो खुद एक
But sir, exactly sentence make a clause और clause make a sentence?
both can make a sentence is actually a sentence. Clause can make a sentence.
Yes.
अगर आप क्लॉज को डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट दोनों को मिक्स करके लेकर आती है तो वो एक सेंटेंस क्रिएट कर देते हैं। लेकिन अगर आप एक Independent Clause लेकर आती है तो वो खुद ही एक एक सेंटेंस की हैसियत से आपके सामने आ जाता है।
Sentence.
ठीक है,
Okay, thank you so much sir.
चल अब वो स्टूडेंट्स हैंड रेस कर लीजिए जो इस वक्त बिल्कुल एक्टिव हैं और वो मेरे साथ डिस्कशन के अंदर पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं।
Thank you.
आइए आपसे डिस्कशन करते हैं। I'm just sharing my screen with all of you.
अच्छा, ये आपके पास डिस्कशन स्लाइड्स होती हैं जो आपके डिस्कशन टीचर्स यूज करते हैं, आप जिस लेवल पर हैं उस लेवल पर। Who is ready to speak, raise your hand. वफा बराए अजान इशा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। चले भाई, फातिमा रेडी टू स्पीक। आपको बताना है बेटा, you have to answer what's your name, where are you from, आपका ताल्लुक कहाँ से है, where were you born, when were you born, आप कहाँ पैदा हुई, who is your best friend and why have you decided to learn this language. इसको मैं थोड़ा सा आपके लिए चेंज कर रहा हूँ। Why have you decided to learn this language and how do you usually spend your weekends. अच्छा, जब आप डिस्कशन क्लास में जाते हैं तो डिस्कशन क्लास बेसिकली आपको इस बात का मौका देती है कि आप चाहे तो कम से कम एक सवाल में इसका जवाब दें, ठीक है ना। जैसे what's your name, my name is Khwaja Seebur Rahman, I am from Karachi and I was also born in Karachi. My best friend is It's Salim. Why have you decided to learn this language? I have decided to learn this language because uh, um, I actually wanted to go abroad, uh, and that's why I decided to learn this language. But आप लोग क्योंकि अभी इस सेशन में है तो आप लोगों के लिए सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में जाएगा, तो आप जवाब ऐसे देंगे, I have decided to learn this language because blah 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 blah. How do you usually spend your weekends? अब इस पे डिपेंड करता है कि आप कितना बोलते हैं। इस पे जरूरी नहीं है कि आप एक सेंटेंस बोले, आप दो बोले, तीन बोले, चार बोले, पांच, दस, बारह, ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। Because हमारे डिस्कशन टीचर्स को आपका लेवल पता है that you are in level one, तो आपसे ऐसे ही सवाल किए जाते हैं जो आसान होते हैं, आप उसका जवाब दे सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, कहाँ है? सुंदस से स्टार्ट करते हैं। यस सुंदस, माइक पे टैप करें, आपका माइक ऑन हो जाएगा, वरना अनम्यूट पे क्लिक कर दीजिए। Sundas, Sundas not available. Rukhsar, Rukhsar mic पे टैप करना पड़ेगा, एक दफा माइक पे टैप करेंगे तो आपका माइक ऑन होगा। Sana Aamir,
Ji.
go ahead.
Mm, My name is Sana Amir. I'm from Islamabad. Um, my date of birth is 18th January. I have many friends. No one is too best. Everyone is my friend. Why have you decided? I have to decide why I have decided to learn this because I want to speak with my kids, and this is my passion that I should be, I would be, I should be fluent in this. Um, most of the time I spend my time with my parents, weekend, especially weekend time I spend with my parents. Mm, that's all.
Thank you very much, thank you very much. Yes Amna, ग्यारह नंबर आमना।
My name is Amna and I'm from Gujranwala. Uh, my uh, date of birth is 14 September 2001. I have two best.
आप इतना भी कह सकते हैं, I was born in January, I was born in January. Simple, आप अपना मंथ बता दें, it's okay. I was born in February because females normally hide their age, so I was born in January.
Okay.
Yes, go ahead.
Okay. Uh, my best friend uh, name is Maheen. Uh, international, uh, as you know, English is an international language. So I have to. Uh, I decided to. I want to speak in English fluently. So that's why I joined this channel. Uh, yes, uh, I usually spend my weekend with my with my siblings and with my parents, and that's that's it.
Oh, that's great. Yes, uh, next, Sidra.
Uh, my name is Sidra Mahmood and I am from Islamabad. I born in October and uh, my best friend is Anila and uh, I decided to learn this language as it is uh, very important to communicate with other persons, uh, mainly um, who uh, who are not good in Urdu speaking. And it is also necessary uh, in job and also in communication skills. And I spend my weekend with my family almost. Thank you.
That's very good. Yes, Rukhsar. Rukhsar. Sundas.
My name is Sundas Abdul Qadir. I am from Karachi. I was born on 23 December. My best friend is my mother. Uh, why have you decided to learn this language? I have decided uh, to learn English because it's very help out in our education system. It's uh, itself is its skill and it is very necessary for uh, mind confidence.
Thank you very much. Yes, next Rukhsar. आप बेटा अनम्यूट पे क्लिक करेंगी तो आपका माइक ऑन होगा।
Assalamu alaikum, sir. Can you speak me? Uh, listen me?
Yes, you are audible. Go ahead. Go ahead. Rukhsar बेटा आपका नेटवर्क इशू आ रहा है, आप थोड़ी देर बाद ट्राई कीजिएगा। Yes, next Fatima.
My best friend is my mother.
My name is Fatima.
Uh, I want, I want to.
Yes, Fatma.
Assalamu alaikum. My name is Fatima. I'm born in December. Uh, I am from uh, Faisalabad. My best friend name is uh, Saman. Um, <clears throat> I decided uh, to learn this language because uh, I want to uh, speak uh, frequently in English. Uh, how do you usually spend your weekends? I spend my weekends with my family.
That's very good. That's very good. Next, Tania. Shumaila. Sana Malik.
Assalamu alaikum. My name is Shumaila. I'm from Bagh, Kashmir. Uh, uh, I was born in March. Uh, and, uh, I have a lot of friends. Uh, all are best, I think. And uh, I want to improve my uh, communication skills. And, uh, usually I spend my weekends with my friends, family, and uh, siblings. Thank you.
That's very good. That's very good. Yes, uh, next, Shukriya. Shukriya Ashraf. Shukriya. Miral.
Assalamu alaikum. My name is Sana. I am from Saudi Arabia. Uh, I was born in Bahawalpur on 2 November. My best friend name is Fariha. Uh, I decided to learn this language because I want fluency. And uh, I usually spend our weekends uh, on beach and malls and for grocery and etc.
Thank you very much. Very good. Yes, uh, Lareb.
Uh, my name is Lareb Sagir Ahmed. I am from Radhan Station. I was born in March. My best friend is my sister. I have decided to learn this uh, language because I want to improve my English and communication skills. I usually spend my weekends with my siblings, family.
That's very good. That's very Yes, Sana Malik.
Thank you.
My name is Sana Malik. I am from uh, Guddu Barrage, and I born in I was born in um, um, uh, 20th of May. Uh, my best friend is Shaista, and uh, I, um, I I decided to learn uh, this English language because uh, because in English is international language, and uh, usually spend my weekend my with my family. Thank you, sir.
That's very good. That's very good. Yes, uh, Arizo. Arizo.
Hello, my name is Arzo.
Yes.
Uh, I'm from Kabul, Afghanistan, and uh, I, I was born on uh, January 2000, and um, my best friend is Farooq, and uh, I um, decided to learn English because it's an international language, and uh, also I was studying medicine in Afghanistan, and uh, it's very important um, language for every uh, doctor. Uh, so I started to learn uh, English, and um, I spend my weekend uh, with my family, and uh, sometimes I meet my friends as well. That's all.
Uh, बेटा बेटा अगर आप इन सेशंस का रेगुलर हिस्सा बनना चाह रहे हैं तो आप तीन दिन की इस वर्कशॉप को लाजमी तौर पे लेते रहिए। मैंने अभी आपको डिस्कशन के हवाले से गाइड किया और दोपहर में स्पोकन क्लास के हवाले से, और आज जो लेक्चर वन मैंने डिलीवर किया इसका टेस्ट वन और टेस्ट टू अब मैं आपसे शेयर करूंगा। रात सोने से पहले एक्सरसाइजेस को भी सॉल्व करें, टेस्ट में भी अपियर हो। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी दोपहर में चार बजे और रात में अ, शाम में सात बजे। अगर आप आइल्ट्स प्रिपरेशन में इंटरेस्टेड है तो आज आपसे एक मुलाकात और हो सकती है रात सवा दस से ग्यारह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।